मेरे पास एक बुक है, इस बुक के अंदर लगभग लगभग 127 पेज हैं और ये जो बुक है ये टाइम मैनेजमेंट के ऊपर है। अगर आप किसी पब्लिशर हाउस में काम करते हैं या फिर आप किसी ऐसे office में काम करते हैं जहाँ पे आपको बुक के अलावा और भी बहुत सारे पेजेस मिल जाते हैं एक साथ में टाइप करने के लिए और उनको टाइप करने में आपको बहुत टाइम लगता है, तो ये वीडियो इस चीज़ का सॉल्यूशन है। अगर मैं कहूँ कि ये बुक पूरी मैं टाइप कर सकता हूँ ms word के अंदर केवल 20 मिनट में, तो आप क्या कहेंगे? नहीं, 20 मिनट में तो पॉसिबल ही नहीं है, कैसे हो जाएगा? हो सकता है, बहुत आसान तरीके से हो सकता है। पूरी बुक टाइप भी हो जाएगी और आप उसे एडिट भी कर पाएंगे। इसके साथ में अगर आपके पास पेजेस हैं जो आपको आ, मिले हैं टाइप करने के लिए, तो उनको भी आप ऐसे कर पाएंगे ms word के अंदर। तो पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि कैसे आप एक्सेल की टेबल को विद इन अ मिनट टाइप कर सकते हैं। उसका जो लिंक है वो ऊपर आपको आई बटन में मिल जाएगा और ये आपको यहाँ पर उसका थंबनेल दिख रहा होगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, उसे भी जाके ज़रूर देखेगा। और ये वीडियो तो आपके बहुत काम का होने वाला है, कैसे हम एक बुक को, हिंदी हो या इंग्लिश हो, कैसे उसको हम बहुत जल्दी ही टाइप कर पाएंगे, एडिट कर पाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो चाहे बुक हो चाहे ये इस तरह के पेपर हों, बहुत सारे हों, इन सभी को अगर आपको अपने Computer तक ले जाना है तो आपको ज़रूरत होगी या तो इस तरह के एक स्कैनर की जिससे आप सारे पेजेस को स्कैन कर पाएँ, या फिर आपको ज़रूरत होगी आपके मोबाइल फ़ोन की। तो ये आप तय कर लीजिए कि किस चीज़ का आप इस्तेमाल करेंगे। हमें फ़िलहाल करना क्या है कि इनपुट डिवाइस की हेल्प से सारे पेजेस को अपने Computer तक ले जाना है। जो चीज़ आपके पास अवेलेबल हो उससे आप स्कैन कर लीजिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इस तरह का स्कैनर आपके पास होना चाहिए। आपके पास अगर फ़ोन भी है तब भी आप अपने पेज को स्कैन कर सकते हैं। हमें सिर्फ स्कैन करना है, photo लेना है और अपने Computer तक उन सारी चीज़ों को पहुंचाना है। तो चलिए मैं ये जो पेजेस हैं या ये बुक है मैं इनको स्कैन कर लेता हूँ। बुक का पेज मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरह का हिंदी में यहाँ पे मैटर लिखा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। मैं एक बार और आपको पलट के दिखा देता हूँ। ये देखिए, इस तरह के मैटर है इस बुक में पूरी में। और इस बुक को अब मैं स्कैन करने वाला हूँ। स्कैन करने के बाद फिर हम इसको एडिट करेंगे। चलिए मैं जल्दी से स्कैन कर लेता हूँ।
सो, यहाँ पे हमें सबसे पहले खोलनी है अपने स्कैनर की एप्लीकेशन। सो इसे हम ओपन कर लेते हैं। image को स्कैन करना है, इस पर हम क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे हमने एक टिक लगाया हुआ है प्रीव्यू स्कैन का। ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमारे बुक में दो पेज एक साथ में है और अगर उनको एक साथ में हम स्कैन करेंगे तो बहुत दिक्कत होने वाली है। तो यहाँ पे प्रीव्यू स्कैन कर लेंगे और एक बार में एक पेज को स्कैन हम करेंगे। स्कैन पे हम क्लिक करेंगे, इस तरह का विंडो आपके सामने आ जाएगा एंड प्री स्कैन पे हम इसको क्लिक कर देंगे। प्री स्कैन से क्या होगा कि हमें पता चल जाएगा कि हमारी बुक कितनी है और बुक में से कितना पार्ट हमको एक बार में लेना है। सो, आपके स्कैनर की एप्लीकेशन में भी ये ऑप्शन होता है कि आप अगर पूरा पेज लगा रहे हो तो उसमें तो कुछ हिस्सा अगर आपको एक बार में स्कैन करना है तो आप कर सकते हो। सो, मेरे पास ये आप देख रहे हो कि दोनों पेज आ गए हैं, तो मैं मुझे ये पेज लेना है सिर्फ अभी, तो मैं ये पेज ले लेता हूँ। पेज नंबर लेने की ज़रूरत नहीं है। ये पेज मेरे पास आ गया एंड then scan.
तो इसी तरीके से दो पेज अगर आप एक बार लगा रहे हो तो दोनों में से एक एक करके पेज आप ले लो और सारे पेजेस को एक फोल्डर के अंदर आप स्कैन करते जाओ। फिर इसको कैसे चेंज करना है वो बहुत सिंपल तरीका मैं बताने वाला हूँ। तो ये पेज यहाँ पे स्कैन होके आ गया है। सो ये वैसे तो एक फोल्डर में सेव है, वहाँ से जाके आप इसको निकाल सकते हो, लेकिन फिर भी अगर आप चाह रहे हो कि अलग फोल्डर सेव करना तो यहाँ पे आप कहीं भी अपने Computer में जहाँ भी आप चाहो वहाँ एक फोल्डर बना लो और उसके अंदर ये सारे पेजेस को एक एक करके सेव कर लो। तो हमें जो 10 15 20 मिनट लगने वाले हैं वो लगने वाले हैं सिर्फ स्कैन करने के लिए। उसके बाद टाइप ये कितनी जल्दी हो जाएगा ये मैं आपको दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे हमने खोला है गूगल ड्राइव को। गूगल ड्राइव से आप बहुत अच्छे से भली भांति परिचित हैं। तो ड्राइव के अंदर हमने एक फोल्डर भी बना लिया है ocr book के नाम से। फोल्डर बनाने का तरीका बहुत इजी है, आप राइट क्लिक करोगे न्यू फोल्डर का ऑप्शन आपको मिलेगा, आप सीधे सीधे फोल्डर बना पाओगे। सो, ऐसे हमने करके ये फोल्डर बनाया है ocr book. अब सिंपली आपको वो जो फाइल है वो इसके अंदर लेके आनी है। अगर आपके पास ज़्यादा फाइल है तो आप ज़्यादा फाइल लेके आ सकते हो एक बार में। तो फाइल अपलोड के ऑप्शन पे आप जाएंगे और यहाँ से जो पेज आपने लिया था अभी स्कैन करके उसको आ, इसको अपलोड कर देंगे। सो ये पेज आ गया। अब इसको टाइप कैसे करना है, बहुत सिंपल तरीका, राइट क्लिक करो, open with Google doc. So within second जितनी देर गूगल डॉक को ओपन होने में लगेगी बस उतना ही टाइम लगने वाला है और ये पेज आपके सामने नीचे टाइप होके आ गया। इस पेज को एक साइड में हम देख लेते हैं कि हमारे पेज पे क्या लिखा था। तो यहाँ पे मैं ये पेज लगा लेता हूँ और दूसरी जगह आपकी जो image है मैं उसको ओपन कर लेता हूँ। देखिए इसकी अगर आप देखना चाहें तो आप हिंदी को भी चेक कर सकते हैं। नए संस्करण की प्रस्तावना, इस पूरे संसार में सिर्फ एक ही कोना है जिसे सुधारना पूरी तरह से आपके हाथ में है और वह है आप स्वयं। यहाँ पे आप देख सकते हो, बस कहीं कहीं हो सकता है कि ये म जो है बड़ा लिखा है तो इस वजह से यहाँ पे ये नहीं आया है। बाकी सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हो कि ये कितना शुद्ध इसने लिया है। अब बहुत लोग कहेंगे कि नहीं आ, सर ये क्या है कि ये तो यूनिकोड में है। यूनिकोड को आप कृतिदेव या और देवलेस में भी कन्वर्ट कर सकते हो। सिंपली आपको इसको कॉपी करना है। आपको अगर इसको कन्वर्ट करना है, वैसे तो यूनिकोड फॉन्ट में अगर आप टाइप करते हो तो उसको कन्वर्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है, आप आसानी के साथ में कुछ भी एडिट कर पाओगे। यहाँ पे कुछ भी जो आप लिखना चाहो वो आप एडिट कर पाओगे। लेकिन अगर आपको कन्वर्ट करना है तो सिर्फ यूनिकोड टू कृतिदेव कन्वर्टर पे चले जाइए। यहाँ पे आपको ये ऑप्शन मिलेगा, इसको ओपन कर लीजिए। यहाँ पे यूनिकोड फॉन्ट को पेस्ट कर दीजिए, नीचे आपको कृतिदेव फॉन्ट मिल जाएगा। कन्वर्ट टू कृतिदेव पे क्लिक कर दोगे वैसे भी मिल जाएगा। अब इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और मैं ले जाता हूँ word में। देखो मुझे कितनी देर लगी एक पेज को टाइप करने में, आप खुद देख सकते हो। और मैंने आपको यूनिकोड में भी करके दिखा दिया। तो यहाँ पे मेरे पास में फ़ॉन्ट है ये कृतिदेव 40 और आप देखो कि ये यहाँ पे टाइप होके आ गया हिंदी में। सो, ये तरीका है, अगर आपके पास बहुत सारे पेज हैं तो आप हिंदी में उनको टाइप कर सकते हो। और दूसरा तरीका आप जो मैं बताने वाला हूँ वो है मोबाइल फ़ोन की मदद से कैसे आप किसी भी पेज को सेकेंड्स में
स्कैन करके और उसमें से text निकाल सकते हो। चलो जल्दी से सीख लेते हैं।
अब यहाँ पे आप मेरे पास वही बुक देख सकते हैं और मेरे पास स्कैनर नहीं है, मेरे पास सिर्फ है मोबाइल फ़ोन। और मोबाइल फ़ोन की मदद से कैसे मैं इसको स्कैन करके इसके अंदर से text निकालता हूँ और साथ ही अगर मुझे ज़रूरत होती है तो उन text को मैं ट्रांसलेट भी कर पाऊँगा साथ के साथ। सो, उसके लिए बहुत सिंपल तरीका है, आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है गूगल ट्रांसलेट को। और ये बहुत पावरफुल एप्लीकेशन है। कंप्लीट एक वीडियो मैंने इसके ऊपर बनाया था जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आकर आप देखिएगा क्या क्या आप कर सकते हैं इसके साथ में। सो, यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा लैंग्वेज का, किस लैंग्वेज में आपका कंटेंट है और किस लैंग्वेज में आप उसको ट्रांसलेट करना चाह रहे हो। तो मैंने यहाँ पे हिंदी और गुजराती को सेलेक्ट कर लिया है। इसके साथ में आपको यहाँ पे नीचे कैमरा भी दिखाई देगा। तो सबसे पहले हम कैमरा पे टैप करेंगे, आपका कैमरा आ जाएगा और जहाँ पे आपकी बुक है वो रियल टाइम में, अगर इंटरनेट चल रहा होगा तो रियल टाइम में वो गुजराती में कन्वर्ट होकर आपको दिखने लग जाएगी। लेकिन आपको इसके स्कैन करके इसका text निकालना, अगर पढ़ना है तो आप ऐसे कर सकते हो। सो, यहाँ पे आपको नीचे एक स्कैन का ऑप्शन भी दिखाई देगा, यहाँ पे हम इस पर टैप कर देंगे और उसके सामने आपको आ जाएगा ये सर्किल एक। तो ये असल में कैमरा है और आपको सिर्फ इसका एक photo लेना है। तो सो मैं यहाँ से इसका एक फ़ोटोग्राफ ले लेता हूँ इस तरह से। अब यहाँ पे आपको कुछ ब्रैकेट्स दिखाई देंगे। ब्रैकेट्स को बस आपको ये उंगली से इस तरह से स्क्रैच करना है। जैसे स्क्रैच कार्ड आता था ना पहले, आप कहीं भी मॉल वगैरह में जाते थे या आपके किसी भी गिफ्ट में एक स्क्रैच कार्ड मिलता था, उस तरह से आप ये स्क्रैच कर सकते हो। और जैसे आप इसे स्क्रैच करोगे तो और आप ऊपर देखो कि हिंदी और गुजराती में दोनों में ये जो मैटर है ये ट्रांसलेट होकर आपके पास आ जाएगा। बस इस पर टैप करिए, ये यहाँ पे आप देख रहे हो कि हिंदी में पूरा टाइप होके आ गया है, नीचे इसके इंग्लिश में टाइप होके आ गया है। अगर आप जैसे फ़ोन से आप मैसेज करते हो वैसे बिल्कुल टाइप होके आ गया है। और तीसरा यहाँ पे आपको ये गुजराती में मिल जाएगा। कितनी बेस्ट एप्लीकेशन है, आप कितने सारे काम इससे कर सकते हो। आप अगर थीसिस बना रहे हो, अगर आप नोट्स बना रहे हो तो आप इसकी मदद से बना सकते हो। इसको जो कॉपी करना है और अपने मेल पे कहीं भी भेजना बड़ा आसान है। यहाँ पे ऊपर आपको एक बटन दिखेगा, इस पे यहाँ पे ये जगह इसको टैप करो तो ये कॉपी हो जाएगा। कॉपी करने के बाद सिंपल आप इसे कहीं भी मेल पर, व्हाट्सएप पर कहीं भी पेस्ट करके आप इसको भेज सकते हो। तो देखा आपने अपने कितने आसानी से एक बुक को और पेजेस को ट्रांसलेट भी किया, उनसे text भी निकाला और हमने अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से कैसे एक बुक को स्कैन करके उसको ocr से text भी निकाला और साथ के साथ उसको ट्रांसलेट भी किया। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो और ऐसे ही और वीडियोस आपको देखने हो तो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे वीडियोस के लिंक दिए गए हैं। साथ में उधर एक बटन दिया गया है सब्सक्राइब करने का। अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। हमेशा आपके लिए ऐसे वीडियो लेकर आता रहूँगा। जय हिंद, वंदे मातरम।